Hello Bawa Log, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल पे और जो भी लोग अभी ये वीडियो देख रहे हैं उनको दिल से शुक्रिया। तो बाबा लोग, आज हम खेलने जा रहे हैं CRICKET19 IPL का टूर्नामेंट 2021। तो हमने तीन मैच अभी तक कवर कर लिए हैं आईपीएल के, Chennai Super Kings versus Mumbai Indians, Chennai Super Kings versus Kolkata Knight Riders, Chennai Super Kings versus PUNJAB KINGS. तीनों मैच चेन्नई सुपर किंग्स के साथ हम जीत चुके हैं। आज हम एक चौथा मैच खेलने वाले हैं, देखते हैं कि कौन जीतेगा। ऑब्वियसली कोशिश करूंगा कि चेन्नई सुपर किंग्स ही जीते। तो आप बस वीडियो को पूरी देखिएगा, रिजल्ट का वेट करिएगा और होपफुली आपको ये वीडियो में मज़ा आए। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, शेयर कर दीजिए इस वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ में घंटी का आइकन बना होगा यार, उसको दबा दोगे तो आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पे आ जाएगा, आपको ही आसानी रहेगी यार। और एक और बात, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल नीचे है, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है। मेरा इंस्टाग्राम पे जाके मेरे को फॉलो कर लीजिए, बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस निकालता हूँ मैं वहाँ पे भी, बीट सिंग वाली वीडियोस निकालता हूँ। तो अगर आपको वो पसंद है या फिर आपको वो देखनी है तो मेरे को जाके फॉलो कर लीजिए इंस्टाग्राम पे। मिलते हैं अब सीधा गेम की स्क्रीन पे, लेट्स गो। तो चलो बाबा लोग, स्टार्ट करते हैं हम IPL 2021 मेरे स्टाइल में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Chennai Super Kings versus RAJASTHAN ROYALS खेलेंगे आज हम और राउंड फाइव होगा। राउंड फोर में चेन्नई सुपर किंग्स का कोई मैच नहीं था, लेकिन आप देख सकते हैं कि राउंड फाइव में चेन्नई सुपर किंग्स के दो मैच हैं जो कि हम खेलने ज़रूर जा रहे हैं। मैच स्टार्ट करने से पहले बस एक चीज़ कहूँगा, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया मेरा इतना साथ देने के लिए और आगे भी ऐसे बने रहिएगा, मैं भी आपके साथ बने रहूँगा। सीधा चलते हैं हम बिना किसी फर्दर बकचोदी के हम मैच स्टार्ट करेंगे और लेट्स गो। तो कुछ इस प्रकार है चेन्नई सुपर किंग्स का lineup: Ruturaj Gaikwad, Faf du Plessis, MOEEN ALi, Suresh Raina, Ambati Rayudu, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, Sam Curran, Dwayne Bravo और शार्दुल ठाकुर और दीपक चहर। इसके अलावा क्या मैं कोई चेंज करूं इसमें? मेरे को लगता तो नहीं है हमें कोई चेंज करना चाहिए। आ, लुंगी एंगीडी को लाने का सोच रहा हूँ, लेकिन छोड़ो, इस मैच में हम इसी टीम के साथ खेलेंगे। RAJASTHAN ROYALS का एक बार हम जल्दी से खेमा देख लेते हैं। Jos Buttler, Ben Stokes, Sanju Samson, Riyan Parag, Shivam Dube, Rahul Tewatia, Chris Morris, Shreyas Gopal, Jofra Archer, Jaydev Unadkat और कार्तिक त्यागी करके बंदे। काफ़ी अच्छी टीम है RAJASTHAN ROYALS की, जिस हिसाब से देखता हूँ, देख रहा हूँ मैं। सीधा शुरू करते हैं मैच की तरफ, आपको टॉस के टाइम मिलूंगा मैं। तो बाबा लोग, स्वागत है आपका Chennai Super Kings versus RAJASTHAN ROYALS में आईपीएल का चौथे मैच में।
Good evening to you all for this T20 between and
सीधा मिलता हूँ आपको टॉस की तरफ।
I'm out to the middle now.
टॉस का समय है, देखते हैं। एक साइड संजू सैमसन और एम एस धोनी का टॉस है। एम एस धोनी ने टॉस उछाला है, सिक्का उछाला है, मतलब बिग एंड स्टूडियोज का सिक्का। RAJASTHAN ROYALS टॉस जीत चुके हैं। प्लीज़ हमें बैटिंग मत दियो प्लीज़।
दो मैच से बैटिंग कर रहा हूँ मैं स्टार्टिंग में। फिर से अच्छा, RAJASTHAN ROYALS have chosen to bat, finally we will get to chase in this match, जो कि हमें बहुत पसंद है। जॉस बटलर और BEN STOKES उतरे हैं RAJASTHAN ROYALS की तरफ से। हमारी तरफ से दीपक चहर बॉलिंग डाल रहे हैं। फिलहाल मैं थोड़ी सी फील्डिंग चेंज कर देता हूँ जल्दी से, क्योंकि, अ, मेरे को ऐसी फील्डिंग चाहिए नहीं यार। तो पहली बॉल हम डालने जा रहे हैं, अपने आउट स्विंग डालूंगा सिंपल सी, ज़्यादा कुछ बकचोदी हम इसमें करेंगे नहीं, और थोड़ी सी फास्टर डिलीवरी डालने वाला हूँ। और इसने ड्राइव करने की कोशिश की, लेकिन ये ढंग से टाइम नहीं कर पाया जॉस बटलर, और सीधा फील्डर के हाथ में गया है। फिर से आउट स्विंग डालेंगे, आ, इसको थोड़ा सा आउट स्विंग में फंसाने की कोशिश करूंगा मैं। फास्टर बॉल डालूंगा, पेसर ही फास्टर बॉल। ओ एज बजा, ओ बहुत क्लोज था यार। What a nice bowling by Deepak Chahar. फिर से आउट स्विंग ठोकूंगा, फास्टर डिलीवरी ठोकेंगे। मैं बोल रहा था कि अगर पेसर ही फास्टर डिलीवरी ठोकेगा तो कौन मैच हो फास्टर डिलीवरी ठोकेगा,
The batsman will want to get the strike turning over here.
इसलिए अब तीन बॉल हो चुके हैं। अब इसको मैं सरप्राइज इन स्विंग ठोकता हूँ, थोड़ा सा ऑफ में ठोकेंगे ताकि स्विंग होके ये अंदर को आए बॉल, वरना ये ऐसे लेग साइड पे चली जाती है बॉल, इसको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होता है, तो हमें ऑफ साइड में फेंकना पड़ता है ताकि वो हो, अ, स्विंग होके थोड़ा अंदर को जाए।
Get started with one.
चलो फिलहाल RAJASTHAN ROYALS get off the mark, उन्होंने एक रन ले लिया है और BEN STOKES आ गए हैं स्ट्राइक पे। अ, इनको तो मैं इन स्विंग डालूंगा ताकि इनके लेग्स पे बॉल आए स्विंग होके। ओ edge, oh it just drop short यार। <clears throat> बहुत ही इंटरेस्टिंग बॉलिंग डाल रहा है दीपक चहर। कॉकी नहीं होंगे क्योंकि कॉकी होने का नतीजा हमें छक्का ही पड़ेगा सीधा, और वो भी बे बे out.
Loud appeal.
It, it might have drop short यार। एज ही बजा रहे। बहुत अच्छा पहला ओवर दीपक चहर के द्वारा। और एक फास्टर डिलीवरी डालूंगा क्योंकि अगर पेसर ही फास्टर डिलीवरी नहीं डालेगा तो कौन डालेगा फास्ट।
Good line and length.
और हमने फ्री हिट का बहुत ही अच्छा इस्तेमाल कर लिया है, कोई रन नहीं दिया हमने फ्री, फ्री हिट पे, जो कि बहुत अच्छी बात है।
Just what you need on a free hit.
ओ बहुत अच्छी बॉलिंग सैम करन, बहुत अच्छी बॉलिंग। तू ये लड़के। दीपक चहर फिर से बॉलिंग करने आगे लिए आ चुके हैं और वही हम अपनी पुरानी से आउट स्विंग ठोकेंगे। ड्राइव करने की कोशिश की जॉस बटलर ने, लेकिन नहीं हो पाया उससे ड्राइव, अच्छे से नहीं हो पाया, गैप नहीं ढूंढ पाया वो बेचारा। लेकिन मैं जैसे ऐसा बो-,
Oh, good shot.
ऐसा बोलता हूँ तो चौका पड़ जाता है। बैंचो फुद्दू पंती यार।
मेरे को पता था कि जॉस बटलर जो है ना हमारी बॉलिंग को पहचान गया है, जो हम ये बार बार आउट स्विंग डाल रहे हैं ना इसके पैरों पे। हमें तीन तीन बारी से शॉट खेलने की कोशिश कर रहा था और अभी भी इसने वही खेल दिया यार, दो बॉल पे दो चौके मार दिए बेंच। टाइम नहीं कर पाया था फिर भी ये अच्छे से, लेकिन कोई चक्कर नहीं है, कोई चक्कर नहीं है।
Smash that to the boundary. Nice four.
The right arm medium bowler is coming into the attack from the south end.
Sam Curran को हटा के धोनी भाई शार्दुल ठाकुर को ले आए हैं बॉलिंग की पे, और मैं इन स्विंग डालूंगा शार्दुल ठाकुर से, BEN STOKES हैं क्योंकि स्ट्राइक पे। काफ़ी अच्छी बॉलिंग, काफ़ी अच्छी बॉलिंग। और ये डाइव मारते हुए कौन थे ये, जड्डू नहीं, ड्वेन ब्रावो थे। तो बाबा लोग चार ओवर के बाद RAJASTHAN ROYALS का स्कोर है 21 रन्स। तो स्कोर तो इनका काफ़ी कम है, मतलब हम अच्छी बॉलिंग डाल रहे हैं लेकिन विकेट्स नहीं मिल रही हैं कोई। जॉस बटलर के 13 रन है 16 बॉलों में और BEN STOKES के 5 रन है 10 बॉलों में। तो आपको वैसे पता होगा कि नहीं, I don't know कि BEN STOKES has left cricket यार। At such a young age he has taken sannyas from cricket. I can't believe it यार। फेंक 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 जल्दी, तीन रन नहीं, तीन रन नहीं, रन आउट, रन आउट नहीं होगा, रन आउट बेंचो इतने आसानी से, तो
They get back for the third. Good running.
इतनी आसानी से पहुंच गए, आसानी से। सिंपल ऑफ स्पिन डालूंगा मैं जड्डू से क्योंकि BEN STOKES है स्ट्राइक पे। देखते हैं कि ये खेल पाएगा हमें कि नहीं। थोड़ा सा स्ट्रगल तो कर रहा है I think. Off spin डालूंगा मैं फिर से, हल्का सा ऑफ में रखेंगे ताकि स्पिन होके इसके लातों के पास आए। ओ बहुत close
Another dot ball, keeping it quiet.
भाई, बहुत क्लोज यार। सीधा ऑफ स्पिन डालूंगा ऑफ साइड में हल्का सा, और फ्लाइटेड डिलीवरी हो गई है। ओ गैप में तो निकाल दिया, लेकिन I don't think ये चौके के लिए जाएगा। भाग बेंचो, भाग बेंचो, भाग बेंचो। Nice running.
They get back for two.
Jos Buttler फिर से स्ट्राइक पे आ चुके हैं। ऑफ आउट स्विंग ही डालूंगा मैं और एक फास्टर डिलीवरी होगी इस टाइम। आवाज है, yes finally we have taken a wicket. आपको लग रहा होगा कि मैं इतना कॉन्फिडेंट कैसी हो, क्योंकि यार साफ साफ दिख रहा था कि उसके पैड पे बजा और मस्त विकेट लिया शार्दुल ठाकुर ने। ले लो भाई, तुम रिव्यू ले लोगे तो उसका कोई फायदा नहीं होगा, तुम्हारा रिव्यू ही वेस्ट होगा। और जॉस बटलर ने यह बात समझी और रिव्यू नहीं लिया। अब RAJASTHAN ROYALS के कैप्टन संजू सैमसन बैटिंग के लिए आ चुके हैं। ये बंदा बहुत ठोकने वाला है। एक बार मैं आपको बिग आई पे दिखा देता हूँ कि कैसे वो प्लम था एकदम, बिल्कुल कोई हर्ज ही नहीं था कि वो आउट नहीं होगा। ये देखिए बिल्कुल impact in line, pitching in line and wickets भी हिटिंग थी।
So the new batsman is at the crease.
तो मैं तो अगर Empire not out भी देता तो मैं तो उसको चैलेंज करने वाला था। देखो जॉस बटलर आउट हो चुका है, ज़्यादा कुछ किया नहीं जॉस बटलर ने। और अब मेरे को डर ये है कि संजू सैमसन आके ठोकेगा ही ठोकेगा, जो उसने स्टार्ट कर भी दिया है ठोकना, और रेंगते रेंगते बॉल बाउंड्री पे पहुंच गए। तो बाबा लोग सात ओवर हो चुके हैं और RAJASTHAN ROYALS का स्कोर है 38 और एक विकेट लूज कर चुके हैं। फिलहाल संजू सैमसन है स्ट्राइक पे और मेरे को पता था यार ये वाला स्ट्रोक खेलेगा बेंचो।
No need to run there. Racing away.
फक। तो बोलो आठ ओवर हो चुके हैं और 47 रन बना लिए RAJASTHAN ROYALS ने। सही है, हमारा भी रन रेट सही है, हमारा, हम मतलब बॉलिंग बहुत अच्छी डाल रहे हैं और 5.88 की रन रेट से बना रहे RAJASTHAN ROYALS रन, तो हमें कोई दिक्कत तो नहीं है। लेकिन यहाँ पे पिछले मैच के हीरो आ चुके हैं, MOEEN ALi आ चुके हैं यार। तीन विकेट चटकाई थी क्या इन्होंने, मज़ा ही आ गया था। और इस बार तो ये पहली बॉल पे ही चौका खा रहे हैं यार।
Well, that one's a bit too full. Played nicely.
MOEEN ALi भाई क्या हो गया? <clears throat> कोई नहीं, एक एक चौका तो सबको पड़ता ही है। फिर भी मैं इसको ऑफ स्पिन डालूंगा और एक फ्लाइटेड डिलीवरी होने वाली है। एक और मैच के हीरो ड्वेन ब्रावो आ चुके हैं।
The attack from the south end.
आउट स्विंग ठोकूंगा मैं संजू सैमसन को इस पे इस बारी, और फास्टर डिलीवरी होगी। स्टार्टिंग में फास्टर डिलीवरी ठोकेंगे और ये स्ट्रेट ड्राइव खेलते रहते हैं यार।
Drives it beautifully on the onside. That's four runs.
मैं आउट स्विंग एक तो दिक्कत ये है ना कि आउट स्विंग आउट स्विंग जा ही नहीं रही है, मतलब कि
Nothing the batsman could have done better.
आवाज से फाइनली दूसरा काम करी गई हमारी।
Chance all round. They were looking settled, and I was certain they were on track for a big score.
संजू सैमसन भी आउट हो गया है, जो कि बहुत डेंजरस लग रहा था मेरे को। ले ले भाई, रिव्यू मत ले तू, फुद्दू होगा तो अगर तूने रिव्यू लिया तो। क्या निक बजा है और सीधा धोनी के सेफ ग्लव्स के अंदर।
Well, the bowler will be really happy to see the back of this batsman.
संजू सैमसन ने इकतीस रन बना लिए थे इक्कीस बॉलों में यार, पता भी नहीं लगा मेरे को तो।
He was playing really well out there.
रियान पराग आ चुके हैं अब बल्लेबाजी करने के लिए। दीपक चहर की बॉलिंग है, दीपक चहर अपना तीसरा ओवर डालते हुए इन स्विंग ठोकूंगा मैं BEN STOKES को, वही जो पुरानी सी घिसी पीटी डिलीवरी में इस मैच के स्टार्टिंग से डाल रहा हूँ, लेकिन इस, इस डिलीवरी से ये बेचारा रुक के अभी शांत बैठा हुआ है, वरना अभी तो ये पता नहीं कितने ही रन मार रहा होता मैच।
Two runs added.
हाँ तो मैं बात कर रहा था कि BEN STOKES ने यार संन्यास ले लिया यार क्रिकेट से, ऑल फॉर्म ऑफ क्रिकेट से, और ये यहाँ पे BEN STOKES भी आउट होते हुए, यस क्या बॉलिंग डाली है यार हमने। BEN STOKES की संन्यास की बात की और BEN STOKES आउट हो गया मैच। हो रिव्यू लेने का कोई फायदा नहीं है BEN STOKES, कोई भी फायदा नहीं होगा। और BEN STOKES ये बात जानते थे कि रिव्यू लेता तो मेरे को गालियाँ पड़ती मैच पेविलियन में जाके, इसलिए उन्होंने नहीं लिया। शिवम दुबे अब यहाँ पे आ चुके हैं। एक बार आप बिग आई पे देख लिया कि कितना एक्यूरेट एलबीडब्ल्यू आउट था ये। ओ हो हो, बिल्कुल पिचिंग लाइन के भी बीच में पिच हुआ है, मिडल विकेट को हिट कर रहा है यार। क्या बॉलिंग डाली है, क्या बॉल डाली है। इन स्विंग डालेंगे Shivam Dube I think strike पे, वो भी लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, तो हमारे इन स्विंग इन पे भी काम करनी चाहिए। बहुत अच्छे से स्ट्रेट ड्राइव खेला, लेकिन टाइम बिल्कुल नहीं कर पाया। बारह ओवर के बाद RAJASTHAN ROYALS का स्कोर है 73 और हमने तीन विकेट ले ली है यार। मज़ा आ रहा है बैटिंग करने, बैटिंग क्यों करूँगा, मज़ा आ रहा है बॉलिंग करने का। और आई आई एम श्योर कि RAJASTHAN ROYALS को बैटिंग करने का तो बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा होगा। यहाँ पे मैं एक मस्त सी ऑफ स्पिन ठोकता हूँ शिवम दुबे को, और क्या मिस किया है,
The bowler beats the bat.
हवा में मक्खियां उड़ाते हुए शिवम दुबे, और एक रिवर्स स्विच हिट खेलने की कोशिश की, लेकिन वो भी फील्डर के हाथ में गई। आवाज है, यस, क्या डिलीवरी डाली है यार दीपक चहर ने, मजा आ गया बहन चो।
Delivery towards the edge. There, wasn't That is the wicket they
क्या बॉलिंग डाल रही है यार, क्या बॉलिंग डाल रही है तू दीपक चहर यार, डाल रही है क्यों बोल दिया, बेचारे का जेंडर चेंज कर दिया यार मैंने। क्या निक बजा है और धोनी भाई ने क्या कैच किया है यार, बंदर की तरह बॉल को देखते हैं ऐसे बिल्कुल आंखें टिका के मैच। राहुल तेवतिया आ चुके हैं बैटिंग करने के लिए, जिन्होंने एक ओवर में पांच छक्के मारे थे अभी रिसेंटली और पूरी दुनिया मैचों शॉक होकर रह गई थी। आ, एक और लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, एक और, ओ क्या मस्त बॉलिंग डाल रहा है यार दीपक चहर, फिलहाल दो विकेट ले चुका है। तो बावन लोग सोलह ओवर हो चुके हैं, RAJASTHAN ROYALS के 110 रन हैं और चार विकेट के नुकसान पे। PUNJAB KINGS से तो अच्छे ही खेल रहे हैं RAJASTHAN ROYALS, PUNJAB KINGS तो अभी तक ऑल आउट हो गई थी मैच, लेकिन स्टार्टिंग में उसने PUNJAB KINGS ने बड़ा रुलाया यार। तीसरा मैच अगर आपने नहीं देखा है तो मैं यहाँ कहीं कार्ड डाल दूंगा, आप ज़रूर से देखिएगा। तीसरा मैच बहुत ही इंटरेस्टिंग हुआ था, उसमें हमने HATTRICK भी ली थी, मतलब एक पर्टिकुलर प्लेयर ने, लेकिन टीम की HATTRICK ज़रूर हो चुकी थी, आप ज़रूर से देखिएगा। और फिलहाल मैं अच्छी बॉलिंग डाल रहा हूँ यहाँ पे, और रियान पराग के 24 रन हो चुके हैं 13 बॉल में।
One one there.
Riyan Parag is the man who needs to get out है। दूसरा ठोकूंगा ऑफ साइड में हल्का सा, ताकि ये थोड़ा सा तो बीट हो। वो बीट हुआ बिल्कुल, लेकिन निक नहीं बजा यार, उसके बैट से मज़ा नहीं आया कुछ। फिर से एक दूसरा डाल के देखते हैं, इस बार ये पकड़ पाएगा कि नहीं वो देखना ज़रूरी है। फिर से बीट होते हुए राहुल तेवतिया।
Swing and a miss. The batsman misjudging that one.
अब मैं इसको सिंपल एक ऑफ स्पिन डालूंगा, बिल्कुल इसके लातों पे डालेंगे ताकि एलबीडब्ल्यू का थोड़ा चांस बने। और आउट, आउट फाइनली हमारा जो बहनचो षड्यंत्र था, ओए माँ चुदाते आउट है ये बहनचो, आउट है ये तो मैं चैलेंज करने वाला हूँ, इसीलिए हमने रिव्यू बचा के रखा था।
That's hit the gap. Huge appeal. That's not out. They've only got one use of review, so they must be confident.
बिल्कुल प्लम है ये, बिल्कुल आई डोंट थिंक कि मिस होने वाला है कुछ भी यहाँ पे। नो बॉल तो डेफिनेटली नहीं है, जड्डू बॉलिंग डाल रहा है और मैंने भी बिल्कुल अच्छे से बॉल डाली थी। एजो में तो क्या ही पकड़ोगे तुम यार, यहीं से पता लग जाएगा कि आउट है कि नहीं, पिचिंग वगैरह से, इम्पैक्ट वगैरह से। बस मेरे को ये डर है यार बहन जो कि स्पिन होके वो बहन जो मिसिंग ना हो जाए विकेट यार, ये तो डेफिनेटली आउट है यार। बिल्कुल बिग आई पे देखेंगे, पिचिंग बिल्कुल सही है, आउटसाइड ऑफ है, इम्पैक्ट भी बिल्कुल सही है, Wickets hitting wickets, yes बहन का लौड़ा एम्पायर गलत डिसीजन दे रहा था बिल्कुल।
That's hitting in line. Good review. That's hitting. And that's out.
We have finally made the umpire change his decision, बहुत ही गलत डिसीजन लिया साले, तेरे को एम्पायर बनाया किसने मैच।
Finally we have taken wicket. Tewatia, हमने तेरे को जाल में फंसाया, तू जाल में फंस गया। और अब क्रिस मॉरिस आ चुके हैं बैटिंग करने के लिए, और रियान पराग और क्रिस मॉरिस दोनों ही एब्सोल्युटली बैंग जाते हैं बैटिंग करते हुए।
Morris ready to face their first ball.
ये देखिए पहली बॉल पे इसने स्ट्रेट ड्राइव खेलने की कोशिश की और चौका चला भी गया बेंच। तो बाबा लोग आखिरी ओवर के लिए हम आ चुके हैं। RAJASTHAN ROYALS ने एंड ओवर में हमारी गांड मार के रख दी, 141 रन बना लिए 5 विकेट के नुकसान पे। फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि इस ओवर में ज़्यादा से ज़्यादा रन ना पड़े। यॉर्कर लेंथ पे बॉलिंग डालूंगा बिल्कुल, और फास्टर डिलीवरी ठोकेंगे सीधा इसके पैरों पे। वही एक बॉल है जो कि हमें किसी भी तरह के रन पड़वाने से रोक सकती है इस समय। और ये 2 रन लेने की कोशिश कर रहे हैं और क्या भागे हैं यार, अबे मार देता है ब्रावो, क्रीज के बाहर था वो यार, क्या फकअप गेम है यार ये मैच।
And they get a single there.
आउट स्विंग ठोकता हूँ एंड में और एक स्लो डिलीवरी, होप करता हूँ कि मैच, अरे नो बॉल हो गया यार, आखिरी ball no ball bench, फुद्दू बनती यार।
That's a no ball. Overdid it on that delivery.
Absolutely hammered that one. The change of pace totally ineffective.
यॉर्कर ही ठोकूंगा बेंच, यॉर्कर ही काम में आ रही है। आखिरी बॉल कौन डालता है नो बॉल यार।
Perfect technique and placement.
रियान पराग ने अपनी 50 भी खत्म कर ली और हमारी गांड मार के भी रख दी यार। 51 रन बना लिए रियान पराग ने और RAJASTHAN ROYALS को एक रिस्पेक्टेबल टोटल तक पहुंचाया है रियान पराग ने।
Pretty good innings for the...
तो बाबा लोग ये है RAJASTHAN ROYALS का स्कोर कार्ड, 159 रन बना लिए उन्होंने 20 ओवर में। अब हमें 160 रन चाहिए जीतने के लिए। हमारी बॉलिंग कुछ ऐसी रही, हमारी बॉलिंग कुछ ऐसी रही है। 4 ओवर में दीपक चहर ने सिर्फ 20 रन दिए और 2 विकेट ली, मतलब कि सबसे अच्छी बॉलिंग उसने डाली है। जड्डू ने भी 2 विकेट लिए हैं, 4 ओवर में 22 रन दिए। तो दीपक चहर और रविंद्र जडेजा ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की है, बाकी सबने फकअप कर दिया है। सैम करन को धोनी ने पता नहीं क्यों नहीं दी बॉलिंग, मेरे को समझ नहीं आ रहा। बाकी सबने जिसने अभी तक अच्छी बॉलिंग डाली थी हमारे लिए, सबने फकअप कर दिया है। जोफ्रा आर्चर आते हुए पहली बॉलिंग डालने के लिए, कवर्स के थ्रू गैप दिख रहा है मेरे को। ऋतुराज गायकवाड़ पहली बॉल खेलेंगे और मैं क्या पहली बॉल पे कवर ड्राइव खेल पाऊंगा?
That's what the crowd have come to see.
बहुत ही अच्छा शॉट खेला है, लेकिन टाइमिंग लेट थी और पहली बॉल पे चौका मार दिया है हमने।
Nicely played.
फाफ डुप्लेसी अपनी पहली बॉल खेलते हुए और 0.2 ओवर्स के बाद 5 पे है हमारा स्कोर। यहाँ पे इन्होंने एक एक्स्ट्रा कवर पता नहीं क्यों लगा दिया है। ओ शिट, 148 किलोमीटर की स्पीड से यहाँ पे जोफ्रा आर्चर बॉलिंग करते हुए, मतलब असल, असलियत की तरह ही बॉलिंग डाल रहे हैं, जैसे असलियत में बॉल डालता है।
Oh, not able to connect there.
असली में तो ये बंदा पता नहीं मैच हवाई जहाज का बेटा है क्या। और मिड विकेट के थ्रू हमने शॉट खेला है, लेकिन टाइमिंग इस बार भी लेट थी। 2 रन तो हम फिर भी लेंगे, 2 रन हमें मजे से मिल जाना चाहिए यहाँ पे। 3 रन के लिए कोशिश करूंगा मैं, और उसने गलत एंड पे थ्रो किया और हम इजीली 3 रन ले लिए हैं।
They get three there.
Oh, nice shot.
और क्या ही मस्त शॉट खेला है भाई फाफ डुप्लेसी ने। वहाँ पे बहुत बड़ा गैप था और सीधा टक कवर ड्राइव खेली और बेंच चौके के लिए चला गया। तो ये ओवर काफ़ी अच्छा गया है हमारा, तीन चौके ऑलरेडी आ चुके हैं। 1.4 ओवर्स के बाद हमारा 22 है स्कोर। फिर से कवर्स में तो गैप मेरे को दिख रहा है। और क्या शॉट खेला है भाई, टाइमिंग आइडियल, फुटवर्क आइडियल, नहीं फुटवर्क फुटवर्क गुड था लेकिन फिर भी शॉट चॉइस बिल्कुल आइडियल था यार।
He's onto it like a flash and smashes it over the ropes with ease. Great batting.
ये इसका तो रिप्ले दिखा दो मेरे को एक बार, क्या फैबुलस, क्या ड्राइव खेली है यार फाफ डुप्लेसी। तो ये बंदा फाफ डुप्लेसी ने हमें तीनों मैच में पिछले ऐसी स्टार्ट दी थी कि जिससे हम मतलब रुके ही ना उसके बाद। और ऋतुराज गायकवाड़ ने भी बिल्कुल साथ दिया है यार। और ये बहुत ही घटिया बॉलिंग वाइड होने वाली है, ये वाइड नहीं दी एम्पायर ने तो एम्पायर चूतिया नहीं है तू, मेरे को पता था तो वाइड दे देगा।
Going to need to bowl that one again.
जोफ्रा आर्चर हमने दूसरे ओवर के लिए आते हुए मेरे को लेग साइड पे थोड़ा सा गैप दिख रहा है, मिड विकेट भी खाली है पूरा, लेकिन देखते हैं, डिपेंड करता है कि ये बॉलिंग कहाँ पे डालेगा। और आउट हो गए हम
Reacted well there. Good catch.
यार, क्या कैच पकड़ा है उसने यार, बहन चोद आउट हो गए यार, फक ऑफ। जोफ्रा आर्चर को टाइम क्यों नहीं कर पा रहा मैं बहन चो, गेम में तो टाइम कर देना चाहिए, असलियत में तो इसको कोई टाइम कर नहीं पाता, लेकिन गेम में तो करने दो यार। क्या कैच, क्या ओ क्या कैच पकड़ा है बहन चो। फाफ डुप्लेसी 20 रन पे आउट हो गए, हमने जिंक्स कर दी इनकी बैटिंग। और अब मैं लेके आऊँगा सुरेश रैना को, लेके आते हैं। सुरेश रैना आ चुके हैं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। देखते हैं कि क्या पता ये जोफ्रा आर्चर को अपना सबक सिखा सके। कवर ड्राइव ठोकने की बिल्कुल पूरी कोशिश रहेगी मेरी यहाँ पे जोफ्रा आर्चर को। और क्या कवर में ड्राइव खेली है पहली बॉल पे, timing ideal, shot choice ideal और फुटवर्क थोड़ा गुड था तो चलता है, लेकिन चौके गया है वो बड़ी बात है। हाय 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 सुरेश रैना भाई, तीन ओवर के बाद 40 रन बना लिए हमने। RAJASTHAN ROYALS बैटिंग तो अच्छी नहीं कर पाई और ये बॉलिंग में भी फक करी है। मिड विकेट के थ्रू हमने ग्लांस कर दिया है और ऋतुराज गायकवाड़ ने एक रन दे के, एक रन लेके सुरेश रैना को स्ट्राइक दे दी है। सुरेश रैना पाँच बॉल में बारह रन पे ऑलरेडी पहुँच चुके हैं। ऋतुराज गायकवाड़ को इन्होंने वो पिछाड़ दिया है रन में। जोफ्रा आर्चर हमने तीसरे ओवर के लिए आते हुए इस जोफ्रा आर्चर को तो मैं इस ओवर में बताऊंगा कि मार खाना एक्चुअली में होता क्या है। और ये आउट हो गए हम कि निक बज के छक्का क्यों गया यार, एक ग्लिच है गेम में, इसको कोई सुधारो बहन चो।
Takes a risk, but maximum reward.
सुरेश रैना के 10 ओवर में 20, 10 बॉलों में 20 रन है।
और जो काम सुरेश रैना नहीं कर पाए वो काम ऋतुराज गायकवाड़ ने कर दिया।
Super shot.
बोला आप थोड़े एक्सपीरियंस होंगे लेकिन इसको छक्का मारना मेरे को आता है, और 115 मीटर का छक्का मार दिया जोफ्रा आर्चर को। 4.4 ओवर के बाद तिरसठ रन पे पहुंच चुके हैं हम। RAJASTHAN ROYALS एब्सोल्युटली घटिया बॉलिंग डाल रही है। इतनी घटिया बॉलिंग तो मैंने भी आज तक कभी नहीं डाली। पॉइंट की तरफ गैप था और गैप निकल चुका है। चौके के लिए तो नहीं जाएगा लेकिन हम गारंटीड दो रन तो ज़रूर से ले लेंगे। अब स्पिनर को टारगेट नहीं करेंगे तो किसको करेंगे? एक एग्रेसिव खेल शॉट खेलने की कोशिश करूंगा और हम यहाँ पे आउट होते हुए, यार स्पिनर को ही आउट होना था क्या? बैन चौथ स्पिनर को आउट हो गया यार सुरेश रैना। तो बाबा लोग छः ओवर यानी कि पावर प्ले हमने 80 रन बना दिए। आधे आधे रन तो हमने पावर प्ले में बना दिए। तो कोशिश, अबे नहीं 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 फालतू के रन नहीं, बहन चोद टेवटिया आ चुका है बॉलिंग करने के लिए। डर के रहना पड़ता है ऐसे बंदों से जो एक ओवर में पांच छक्के मार देते हैं, और वो भी रियल लाइफ में। मैन
Middle that one. Great timing.
First ball पे MOEEN ALi ने बिल्कुल तीर की तरह सीधा छक्का मारा है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन का डायग्राम था वो। थर्ड मैन बिल्कुल खाली है, थोड़ा सा भी ऑफ में डाला तो मैं वहां पे छक्का मारने की बिल्कुल कोशिश करने वाला हूँ। और क्या शॉट खेला यार, कितना अजीब शॉट था।
Short and punched away.
वहां पे फील्डर नहीं था शुक्र से कोई भी ले, क्योंकि अगर फील्डर होता तो गारंटी हमने आउट हो ही जाना था। एक बार रिप्ले अगर दिखाएंगे तो हम बिल्कुल देखेंगे। ये देखिए, आठ ओवर के बाद कुछ ऐसा स्कोर है, 49 रन पे पहुंचेंगे ऋतुराज गायकवाड़। तो सबसे पहले जल्दी से इसकी 50 कंप्लीट करेंगे और खुशियां मनाएंगे। ये डिचिक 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 ऊंच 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 ऊंच, मज़ा ही आ गया। MOEEN ALi अब स्ट्राइक पे हैं। आ, कोशिश करेंगे कि अब सिंगल ही लें ज़्यादा, क्योंकि ओ शुक्र है इन्होंने अपील नहीं की यार। सिंगल लेंगे, डाइमर डाइमर डाइमर। अबे यार ऋतुराज गायकवाड़ को फालतू में आउट करवा दिया हमने। प्लीज़ बोलना कि ये आउट नहीं है, प्लीज़ बोलना कि आउट नहीं है। अरे बहुत क्लोज था यार, I think. Please not out they they, please not out. Shit यार, ऋतुराज गायकवाड़ फ्री फोकट में आउट हो गया।
Can't make it back against some great work in the field. That's out.
थोड़ा जल्दी से लेते लेते ना अगर हम रन तो नहीं होना था उसने आउट। अंबत्ती रायडू को हमने फ़िलहाल बुलाया है बैटिंग करने के लिए। धोनी आ चुके हैं, बहुत ही बुरी सिचुएशन में धोनी आ चुके हैं। 118 पे हमने चार विकेट लूज कर कर दिए हैं। और ये वाइड बॉल डालते हुए BEN STOKES, पता नहीं कहाँ पे ही डालने की सोच रहे हैं बॉल।
That one missed everything.
छः बॉल में अठारह रन है, एक लॉफ्टेड शॉट खेलने की कोशिश करूंगा मैं। और क्या ये छक्के के लिए,
No ball here.
That's another
और नो बॉल भी थी, नो बॉल पे छक्का पड़ गया। और अब हम फ्री हिट पे भी छक्का मारने की बिल्कुल कोशिश कर सकते हैं।
A free hit on this delivery after the no ball.
छक्का छक्का, MOEEN ALi छक्का, मतलब मार छक्का मार। एक तो ना गलत समझ लेते हो आप लोग, मैं MOEEN ALi को भी छक्का बोलूँगा।
Great shot. Four runs.
चौका गया है फ्री हिट पे, हमने चौका मार दिया बैंचो। ओ हो हो, ग्लव से मारा है बैंचो, बैट पे तो बजी नहीं थी बॉल। तो बाबा लोग 11 ओवर के बाद हमारा 145 है स्कोर, 15 रन चाहिए सिर्फ और 54 बॉल हमें हमारे पास अभी बची हुई है। तो इस बार तो हमने नहीं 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 फालतू का रन नहीं, फालतू का रन नहीं बैंचो। और अब हम ले सकते हैं रन क्योंकि बॉल ओवर थ्रो के लिए चौके के लिए चली गई है। बहुत ही घटिया फील्डिंग RAJASTHAN ROYALS के द्वारा, क्या ओवर थ्रो का चौका गया है यार। और अब तो हमें और भी, मैं तो मतलब अब कोई बाउंड्री मारने नहीं वाला था, मजे मजे से लेने थे हमने 11 रन और ये मैच ख़त्म करना था। और इसने शॉर्ट बॉल डाली और क्या धोनी ने छक्का मारा।
Oh, what a nice catch.
ओ यार आउट ही हो गया बेंच। ये क्या कैच लिया है यार इसने बाउंड्री पे, क्या मेरे को रिप्ले देखने को मिलेगा दोस्तों? देखते हैं कि ये क्या कैच पकड़ा है। I think मेरे को तो लगा था ये वही चूतिया सा निक बॉल बच के छक्का जाने वाला है इस बार, और ये शॉट भी वैसा ही था। लेकिन देखते हैं कि फील्डर ने कैच कैसा पकड़ा है। ओहो ओहो हो हो, बाउंड्री पे ये कैसा शॉट था भाई, चूतड़ों में आंखें लगी थी क्या? तो बाबा लोग MOEEN ALi के 49 रन हो चुके हैं सिर्फ और सिर्फ 18 बॉल में और 3 ही रन बचे हैं। तो ये मैं बिल्कुल सेलिब्रेट करूंगा एक छक्का मार के और आउट हो गया। जब भी मैं बोलता हूँ कि छक्का मारूंगा तो आउट क्यों हो जाता है यार। 49 रन पे बेचारा MOEEN ALi आउट हो गया भैंचोद। फुद्दू बनती दुनिया भर की। सैम करन को बुला के लेके आते हैं और फाइनली हमारे विनिंग रन पूरे होते हुए चौके के लिए जाने वाला है। रविंद्र जाडेजा ने क्या चौका मारा है। और फाइनली ये मैच हम 3 विकेट से जीतते हुए, जहाँ पे मैंने बात की 10 विकेट से जीतेंगे, वहाँ पे हम आउट होते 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 ही गए होते गए। जल्दी जल्दी खेलने के चक्कर में हम विकेट्स लूज करते ही गए और लेकिन फिर भी हम मैच तो जीत गए ना, that is what is important.
That's all the cricket, for now at least. We hope to see you again soon, but for now, it's goodbye.
और ये है समरी मैच की। RAJASTHAN ROYALS ने 159 रन बनाए, 5 विकेट लूज की और हमने एक सौ बासठ रन बना लिए 7 विकेट लूज करके और सिर्फ और सिर्फ 13 बॉल्स में। Ruturaj Gaikwad is the man of the match. मज़ा ही आ गया इस मैच में। Let's go further and see how the table looks like after this match. तो बाबा लोग राउंड 5 में हमारे चौथे मैच के बाद स्टैंडिंग्स टेबल में कुछ ऐसी हैं। Chennai Super Kings first spot पे 4 में से 4 मैच जीती हुई, आरसीबी ने भी 4 में से 4 मैच जीत गए, दिल्ली कैपिटल ने 3 मैच जीते, 4 में से 1 हार गई बेचारी, सनराइजर्स ने भी 3 जीते, 1 हार गई बेचारी, PUNJAB KINGS ने 1 जीता, 3 हार गई बेचारी, और नाइट राइडर्स 4 हार गई, रॉयल्स भी 4 हार गई और मुंबई इंडियंस चारों के 4 मैच हार गई।
बहुत ही अनएक्सपेक्टेड हो रहा है यहाँ पे मुंबई इंडियंस के साथ। तो देखते हैं कि आगे का IPL 2021 का सीज़न कैसा गुजरता है चेन्नई सुपर किंग्स के लिए। तो बाबा लोग आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। होपफुली आपको इस वीडियो में मज़ा आया होगा। वीडियो में मज़ा आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिए, शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, कमेंट करके नीचे मेरे को बताइए कि मेरे को और क्या इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिए यार। नीचे लाल सा बटन होगा सब्सक्राइब का, उसको दबा देंगे तो मेरा मज़ा आ जाएगा। और साथ में घंटी का आइकन दब बना होगा, अगर आप उसको दबा देंगे तो आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहेगा, तो आपको आसानी होगी जब भी मैं वीडियो निकालूंगा आप डायरेक्ट उस पर क्लिक कर सकते हैं और मेरी वीडियो तक पहुंच सकते हैं। इंस्टाग्राम का मैंने अपना हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो कर लीजिए। बस यही कुछ रिक्वेस्ट थी। बहुत बहुत प्यार आपसे और शुक्रिया जो भी आपने प्यार मेरे को अभी तक दिया है। अगले वीडियो में मिलता हूँ आपसे, बाय बाय, thank you दोस्तों।